यहां जो SMD है वो कितने रुपे से स्टार्ट होती है स्टार्टिंग में आपको बदा देता हूँ कि यहां पर 900 से स्टार्ट होती है यह आपको मशीन मिलने वाली है और अगर आप New Gadget नगरी की वीडियो देख रहे हैं और जो नंबर स्क्रीन पर देख रहे हैं भी दी गई है वो यह दी गई है किया अदो कर रहर थींधेडिान है झाल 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 हेलो दोस्तों मेरा नामे समीर और आप देख रहे हैं न्यूगेजिट नगरी जैसे कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं यहाँ पर आपको पाथ 6-7-8 मोडल के आसपास आपको SRT की यहाँ पर SMD दिख रही हैं और ऐसे ही SRT के साथ साथ जैसे हमारे भाई प्रोफेशनल वे में तो उनके लिए क्विक भी यहाँ पर रखिवी हैं और कुईक के यहाँ आपको मिलने वाले जितने मोडल आपको SRT में इतने ही मोडल क्विक कंदर मिलने वाले हैं तो यहां जो SMD वू कितने रmi से स्टार्ट होती है स्टार्टिंग्... कि यहां पर 900 से स्टार्ट होती है और कितने रुबे दक जाएगी यहां पर SMD वो अभी मैं सर को अपने कैमरे पे लेता हूं वो मैं बताने वाले कि इनका कौन सा मोडल कितने का रहने वाला है और किस बजट में यह SMD आती है क्या इनके अलावा कुछ और भी इस वीडियो के आज कवर होने वाला है तो चलिए आप वीडियो पर इसी तरह बने रहें चलिए बुलाते हैं शॉप के आउनर को और पता करते हैं कि यह कुण-कुण से मोडल इनके पास यहां से रखे हुए और यह किस रेंज में आपको मिलने वाली है हेलो समीर जी कैसे हूँ मैं ठीक घग साथिंग में तक का नए मोडल है रघ सो पचाशे उसके पास आट सो पचाशे प्लस है उसके पास साथिर बश्काशन करते हैं और यह क्विक का वी ओटो कट मॉड़ल है और कुईक में उसके शारी अमरे पास की ओर रिजनल समीडी है पर रहा हैं पर दो से क्यासी सेवन आड़ 857 भी है 800 वगरा हमारे पास सारे SMD अवलेबल है तो सर आप इस पर डील करते हैं SMD में दील करते हैं तूल से आपके वास हो भी कुछ आइटम मिलती है नहीं हमारे पास सारी अवलेबल है समीर भाई हमारे पास यह 1.5 एंपेर से स्टार्टिंग है पाउर स्टार्टिंग है तू एंपेर भी है 5 एंपेर में अनलोग भी है 5 एंपेर में कुराड संसाइन हमरे पास सारी पाउर सुप्लाई भी है और हमारे पास सारे यह सेपरेटर रखे हैं सेपरेटर में हमारे पास हाट दस रेंज है यह वाइम जे का भी है साटी का भी तो अगर आप जैसे अभी आपने सेपरेटर दिखाए तो इसके साथ सब्सक्राइब करते हैं यहां पर आपको वैसे आप साथ में देखी रहे हूंगे वाई-मजे भी दिख रही है इसके अलावा काफी सारी मशीन है और मेरे इधर भी रखे हुई है और यह जो खासकर मशीन है यह M-Trangle SRT No.2 मशीन है आपके मेरे पास कमेंट भी आ रहे थे जो आपने पिछली वीडियो में SRT 1 और SRT 2 दिखाई थी तो उसमें आपके मेरे पास कमेंट आ रहे थे इसकी इसकी तो जैसे कि आप देख रहे हैं इसके अंदर जो मोल्ड दिया गया है यह यह जो मोल्ड है यह 10 इंची इसके उपर इस टाइम पर आ रहा है और यह 9 इंची की LCD अराम से बिल्कुल पंच कर देती है और 9 इंची के साथ साथ अगर आप एज बनाना चाहते है तो यह जो और दूसरा चेंज करना पड़ेगा और इस मशीन के उपर क्या वारंटी और क्या गरंटी रहने वाली है इसके साथ कौन सा आपको वैक्यूम पंप मिलने वाला है इसके साथ वैल्यू कंपनी का वैक्यूम पंप मिलने वाला है कितने वाट का मिलने वाला है वो पूरी गई है यह पिलर बेस मशीन बनाई गई है यह भी सेम नो इंची तक अराम से पंचिंग कर देती है यह उन भाहियों के लिए मशीन रहने वाली है जिनका फ्लैट एल्सीटी का काम होता है और सबसे बड़ी बात यह जैसे है अभी मैंने एम ट्रेंगल एसार्टी नंबर टू के वारे में आपको बता है यह आराउंड मार्किट में 55,000 रुपे के राउंड यह आपको मशीन मिलने वाली है और अगर आप न्यू गैजट नगरी की वीडियो देख रहे हैं और उस जो नंबर स्क्रीन पर देख रहे हैं आप उस पर अगर कॉंटेक्ट करते हैं तो जाहिर ची बात है 3-4,000 रुपे का आपको 100% इस मशीन पर डिसकाउंट मिलने वाला है मशीन पर क्या वारंटी और गैरंटी रहने वाली है कितने लीटर का वैक्यूम पंप मिलने वाल है वो पूरी डिटेल आपको उस नंबर पर पता चल ल थैंक यू